हेलो दोस्तों, RK CLASSES की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं Rajkumar Suwalka आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सेट्स और रिलेशन जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया था उसके आज हम लेक्चर नंबर थर्ड में आ चुके हैं। लेक्चर फर्स्ट और लेक्चर सेकंड में दोनों के सेट्स और रिलेशन दोनों के कॉन्सेप्ट थे, जिसको काफ़ी डिटेल में और एक एक डेफिनेशन को काफ़ी बारीकी से हमने डिस्कस किया था। लेक्चर थर्ड और लेक्चर फोर में इसके क्वेश्चन हम लेने वाले हैं। और जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था कि हम बहुत सारे क्वेश्चन लेंगे और इतने सारे क्वेश्चन आप लोगों को इस ऑनलाइन क्लासेज में आप प्रोवाइड करवाए जाएंगे, जिससे कि आप इलेवन ट्वेल्थ वाला जो पार्ट है और ग्रेजुएशन वाला जो पार्ट है या फिर किसी भी टॉपिक का जो पार्ट है उसको आप एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन, आप रिमेनिंग जो क्वेश्चन है उनको आप इजीली कर पाओ। एक मैं बार-बार ये महसूस करता हूं कि मेरे कहने के बावजूद भी आप ये पूछते रहते हैं कि सर इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वाला पार्ट हमें कहाँ से पढ़ना है, पोस्ट ग्रेजुएशन वाला पार्ट कहाँ से पढ़ना है। तो इसको थोड़ा क्लियर करते हैं आज। नॉर्मली जब फर्स्ट टाइमर होता है ना, कोई भी स्टूडेंट नया शुरुआत करता है या फिर जो पुराने भी है तो वो यही सोचता है कि यार एनसीईआरटी की बुक पढ़ लेते हैं इलेवन ट्वेल्थ की और उससे इलेवन ट्वेल्थ वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो अब ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि एनसीईआरटी की बुक जो प्रेजेंट में चल रही है और जो पुरानी बुक है ना, उनको कंपेयर करवाया जाए तो वो सिंक कर करके सिलेबस को इतना कम कर दिया है कि अब वो सफिशिएंट है ही नहीं, बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है। तो फिर आपको क्या करना चाहिए, तो इलेवन ट्वेल्थ का जो पार्ट अगर आपको बहुत अच्छे से करना है, मतलब जो भी आपके पास सोर्सेज अवेलेबल है ना, उसमें सबसे अच्छा सोर्स अवेलेबल है एक एस आर सैनी बुक आती है जिसके दो वॉल्यूम है, part one and part two. Part one for eleven twelfth, eleventh and part two for twelfth आता है। तो दोनों वॉल्यूम आप परचेज कर लीजिए, क्योंकि इसमें इलेवन ट्वेल्थ का पार्ट बहुत अच्छा दे रखा है और बहुत सारे क्वेश्चन दे रखे हैं। हर एक टॉपिक की तीन चार एक्सरसाइज दे रखी है और अप्रोक्स मान लो आप 200 टू 300 आपको क्वेश्चन इसमें मिलते हैं। और इतने क्वेश्चन करने के बाद कोई भी स्टूडेंट, नॉर्मल स्टूडेंट ही कॉन्फिडेंट हो जाता है कि यार इतने सारे क्वेश्चन कर लिए, और शुरुआत के क्वेश्चन जो 40-50 क्वेश्चन में जोर आता है, हो सकता है कि आपको शुरुआत के 50 क्वेश्चन करने में पूरा दिन बीत जाए, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप बार-बार प्रैक्टिस करेंगे ना और किसी भी टॉपिक को अगर मेरे साथ चलेंगे, क्योंकि मैंने पढ़ाई करते समय ये महसूस किया था कि यार किसी भी टॉपिक पर आपको जो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं उसको ले, ले देकर बैठ जाओ बस, मतलब वो टॉपिक पूरा ही होना चाहिए और यही नशा होना चाहिए आपकी। अगर इस तरीके से आप चलोगे तो डेफिनेटली आपके इतने सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। और अगर आपकी दिक्कत ये है कि सर मेरी स्पीड नहीं है, तो स्पीड बढ़ाने का इससे बढ़िया कोई समाधान नहीं, क्योंकि 100 के अप्रोक्स, 100 नहीं तो 50 टू 100 आप कह लो, इतने सारे क्वेश्चन तो मैं करवाने ही वाला हूं। और मैं जो क्वेश्चन है ऐसा नहीं है कि भाई, अ, कुछ छोड़ दिए कुछ ले लिए, मैं कोशिश करता हूं कि जो क्वेश्चन हम लेंगे ना प्रैक्टिस के लिए स्क्रीन पर, वो उसमें सारे ही टाइप के क्वेश्चन हो, यानी आपके एस आर में जितने भी क्वेश्चन दे रखे हैं वो सारे ही टाइप के क्वेश्चन हो, जिससे कि आपके रिमेनिंग क्वेश्चन का जो पार्ट है वो बहुत आसानी से सोल्व हो जाए, उनमें आप दिक्कत महसूस नहीं करो। और आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलते हैं उससे आपकी स्पीड बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई हो जाएगा। क्लियर? ग्रेजुएशन वाला पार्ट हम कहाँ से पढ़ते हैं? नवकार की बुक और जेपीएच की बुक, दोनों ही बहुत अच्छी बुक्स हैं। आपने जो भी बुक पढ़ी हो उससे आप पढ़ सकते हैं। मैं क्या करने वाला हूँ, दोनों का कॉम्बिनेशन बनाने वाला हूँ, दोनों को एक ही स्लाइड में लेकर के इसमें कौन सा बेस्ट है, इसमें कौन, दोनों के क्वेश्चन हम लेने वाले हैं और दोनों को, दोनों का जो पार्ट है आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा। जो लास्ट हमने पढ़ाया था कंटेंट आप लोगों को याद हो तो, तो आपने इलेवन ट्वेल्थ तो इसमें यूट्यूब चैनल पर पढ़ा था और आ, जो ग्रेजुएशन वाला पार्ट RK CLASSES APP पर था। और मुझे उम्मीद है कि आपको ग्रेजुएशन वाला पार्ट पढ़कर और ज़्यादा आनंद आया होगा, क्योंकि ग्रेजुएशन वाले, अच्छा मैंने हर एक बार आपको ये प्रॉमिस किया था कि आपने भले इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन का कोई भी पार्ट ढीला छोड़ रखा हो या आपने नहीं पढ़ा हो, आपको दोबारा मतलब जीरो से स्टार्ट करके वापस उस लेवल पर पहुंचा देते हैं और वो सारे ही चीज़ें आपकी एकदम वापस क्रिस्टल क्लियर हो जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर सेट्स और रिलेशन जो हम पढ़ने वाले हैं उसमें मैं आप लोगों को शुरुआत में दो पाँच मिनट जो अपने लास्ट डिस्कस किया था, अपने कॉन्सेप्ट थे, उनको वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पाँच मिनट लगेंगे, उसके बाद हम क्वेश्चन शुरू करेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले सेट्स की रिलेशन डेफिनेशन क्या है, समुच्चय की परिभाषा क्या है। तो लेक्चर फर्स्ट में शुरुआत यही थी कि well defined collection of object is said to be set, यानी किसी सुपरिभाषित वस्तुओं का जो सुपरिभाषित कलेक्शन होता है ना, वो समुच्चय है। क्लियर? फिर ये बेसिक नोटेशन संख्याओं से, natural number, whole number, integer, rational, irrational, real, जो भी आपके सामने लिखे हुए हैं। क्लियर? उसके बाद में समुच्चय को लिखने के जो प्रकार है, समुच्चय के लिखने के प्रकार में रोस्टर रूप है। रोस्टर रूप में हमेशा संख्याओं को एक एक करके लिखा जाता है। इसमें कौन कौन से रोस्टर रूप में कभी भी रियल नंबर को आप नहीं लिख सकते, ये ध्यान रखना। एक बात जो मेरे पकड़ में आई ना कि रियल नंबर को कौन से फॉर्मेट में नहीं लिख सकते हैं, पहला ऑप्शन है रोस्टर फॉर्म, दूसरा है समुच्चय निर्माण रूप, और तीसरा अंतराल रूप, और चौथा है नन ऑफ these. तो उसमें आंसर है रोस्टर रूप। रोस्टर रूप में नहीं लिख सकते। क्लियर? क्योंकि रियल नंबर की डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है और रोस्टर रूप में क्या होता है, अवयवों को एक एक करके लिखते हैं बिना पुनरावृत्ति के, मझले कोष्टक में लिखते हैं। क्लियर? और समुच्चय निर्माण रूप में क्या होता है कि इसे नियम के रूप में लिखा जाता है, लिखते तो कर्ली ब्रैकेट में ही है, लेकिन एक एक नंबर को अलग नहीं लिखकर रूल लिख देते बस।
रिक्त समुच्चय, परिमित समुच्चय तो ये पढ़ चुके हैं, इनको वापस डिस्कस नहीं करेंगे। अंतराल रूप क्या होता है? रियल नंबर को लिखने का एक तरीका होता है जिसमें ओपन इंटरवल और क्लोज इंटरवल होता है। ये तो इंटरवल फॉर्म, ये समुच्चय निर्माण रूप, यानी रियल नंबर को समुच्चय निर्माण रूप और अंतराल रूप में लिख सकते हैं, रोस्टर रूप में नहीं लिख सकते हैं। क्लियर? क्लोज इंटरवल का मतलब होता है कि अच्छा, इंटरवल में बीच वाले सारे शामिल होते हैं हमेशा ही, बीच की संख्याएं शामिल है सारी, दोनों जो बीच में ए और बी के बीच की तो संख्याएं सारी ही शामिल है। अब एंड वाली शामिल होगी कि नहीं होगी ये डिपेंड करेगा इंटरवल का फॉर्मेट कौन सा। अगर क्लोज है, बंद अंतराल है, तो ए और बी भी शामिल होगी, और ओपन है तो ए और बी शामिल नहीं होगी, बीच वाली शामिल होगी। क्लियर? सेमी क्लोज है तो ए शामिल होगी, बी शामिल नहीं होगी, इस तरीके से। इसको लिखने का तरीका ये रहता है x such that x belongs to R, a less than equal x less than equal b. Clear? और ज्यादा डिटेल में आपको लेक्चर फर्स्ट में दिख जाएगा। उपसमुच्चय क्या होता है, वापस एक बार के लिए ना, कोई जल्दबाजी नहीं, पांच के दस मिनट हो जाओ भले, लेकिन इससे बढ़िया क्या हो सकता है कि यार रिवाइज तो कर ही रहे हैं, आप भी करना ही, आप भी करते ही हो ना, तो रिवाइज कर लेते हैं। कोई समुच्चय है जिसमें एन अवयव है तो उसके टोटल कितने उपसमुच्चय बन सकते हैं, टू की पावर एन। सबसे छोटा उपसमुच्चय फाइव होता है रिक्त, उसके बाद उसके अवयवों को लेकर बनाते जाते हैं। क्लियर? तो एक समुच्चय जिसमें एन अवयव है तो उसके टोटल उपसमुच्चय होंगे टू की पावर एन। क्लियर? घात समुच्चय क्या होता है, पावर सेट क्या होता है कि ये किसी समुच्चय के जितने भी उपसमुच्चय बने हैं ना, उसके बाहर आप अगर कर्ली ब्रैकेट लगा देते हो तो वो पावर सेट बन जाता है, बस। क्लियर? अब मैं बढ़ता हूं आगे। एप्सिलॉन का प्रयोग, बिलोंग का चिन्ह कैसे लगाते हैं। एक अवयव किसी सेट में प्रेजेंट है तो बिलोंग आएगा, अदरवाइज नॉट बिलोंग आएगा। अवयव की बात कर रहा हूं, अवयव जो है ना समुच्चय में है तो बिलोंग आएगा, अदरवाइज नॉट बिलोंग आएगा। सबसेट का चिन्ह, एक समुच्चय, पहले अवयव बोल रहा था, अब मैं समुच्चय बोल रहा हूं। एक समुच्चय के सभी अवयव दूसरे समुच्चय में दिखाई दे रहे हैं तो ए सबसेट बी कहेंगे। क्लियर? और अगर मान लो इस सेट के कुछ अवयव जो है इसमें नहीं दिख रहे हैं तो A is not subset of B, बस इतनी सी बात। क्लियर? पूरक समुच्चय, अच्छा ये, ये मैं अभी तक वो pdf नहीं डाल पाया था लेक्चर वन और लेक्चर टू के, आज आपको प्रोवाइड करवा देंगे TELEGRAM ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी आपने मांगा है, अब लेक्चर वन और लेक्चर टू में मैंने उसका लिंक प्रोवाइड नहीं करवाया था। अब लेक्चर जो आज का जो सेशन है इसमें आपको TELEGRAM ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों का ही लिंक मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करके उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको अगर आपकी कोई भी डाउट्स है आप आपस में डिस्कस कर सकते हैं, आपको थोड़ा और उसमें सहायता मिल जाएगी। TELEGRAM ग्रुप पर ये सारी जो pdf है वो आएगी, व्हाट्सएप ग्रुप पर नहीं आएगी। रीज़न ये है कि व्हाट्सएप ग्रुप में जब भी कोई नया ऐड होता है तो उसको पुराना कंटेंट नहीं दिखता है, जबकि TELEGRAM में ये फायदा है कि कोई भी नया ऐड होगा तो उसको पुराना कंटेंट भी दिख जाएगा। क्लियर? तो डेली बेसिस पे आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। पूरक समुच्चय, जैसे कोई समुच्चय है ए और सार्वत्रिक समुच्चय है यू, तो ए का पूरक क्या हो जाएगा? ए के अलावा यू में जो बचा हुआ भाग है ना वो उसका पूरक हो जाएगा। समुच्चयों का अंतर कैसे लेते हैं? जैसे ए माइनस बी दो समुच्चय का अंतर ले रहे हैं, तो ए माइनस बी का मतलब है कि ए में से वो आउट हो जाएँगे जो बी में दिखाई दे रहे हैं, ए में से वो आउट हो जाएँगे जो बी में दिखाई दे रहे हैं, यानी ए माइनस बी में केवल ए के अवयव बचते हैं, केवल ए के। क्लियर? और बी माइनस ए में केवल बी के अवयव बचते हैं। सार्वत्रिक समुच्चय, विचाराधीन समुच्चयों में जितने जो भी सबसे बड़ा हो वो सार्वत्रिक समुच्चय बन जाता है। वेन डायग्राम मैंने आप लोगों को बता ही दिया था, इनके बारे में वापस नहीं करेंगे उतनी चर्चा। यहाँ से लेक्चर नंबर सेकंड शुरुआत की थी हमने, समुच्चयों का कार्तीय गुणा कैसे करते हैं। दो समुच्चयों का कार्तीय गुणा, एक समुच्चय ए जिसमें एक समुच्चय ए है और एक समुच्चय बी है, तो ए क्रॉस बी में ए बी टाइप के एलिमेंट होंगे। क्लियर? जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए ए और बी है, तो ए क्रॉस बी निकालना है तो one A one B, two A और टू बी, ये ए क्रॉस बी हो गया। फिर ए क्रॉस बी के, अच्छा लेक्चर नंबर टू यहाँ से नहीं, नेक्स्ट स्लाइड से शुरू हो। फिर ये ए क्रॉस बी के सारे उपसमुच्चय हैं। देखो ना, ये ए क्रॉस बी के उपसमुच्चय तो है, उपसमुच्चय इसमें चार अवयव हो गए ना, तो उपसमुच्चय कितने बनेंगे? टू की पावर फोर, क्योंकि अभी हमने पढ़ा ही था तो किसी समुच्चय में एन अवयव हो तो उसके उपसमुच्चय टू की पावर एन होते हैं। इसमें चार हैं तो ए क्रॉस बी के उपसमुच्चय हो जाएँगे टू की पावर में फोर, तो सिक्सटीन हो जाएँगे। क्लियर? यहाँ से लेक्चर नंबर सेकंड हमारा शुरुआत होती, लेक्चर नंबर टू की शुरुआत हुई थी संबंध की, कि कोई समुच्चय ए जिसमें पी अवयव है, बी समुच्चय में अगर क्यू अवयव है तो ए से बी में कुल संबंध टू की पावर पी क्यू होंगे। क्लियर? और अगर मान लो अरिक्त संबंध की बात करें तो टू की power P Q minus one. जैसे कि वही एग्जाम्पल रिपीट किया है पिछली स्लाइड वाला ही, ए और बी दो समुच्चय हैं तो ए से बी में संबंध हो गए सोलह, और वो संबंध कैसे निकाल सकते हैं? ए क्रॉस बी बना लो और उसके जितने भी उपसमुच्चय बनेंगे वो सारे क्या बन जाएँगे आपके संबंध। ध्यान रहे ये संबंध है, इन संबंधों में से ही कुछ जो है ना वो फलन बन जाएँगे, और फलन मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं इस टॉपिक के बाद में। क्लियर? तीनों ही रिलेटेड टॉपिक है, समुच्चय, संबंध और फलन, ये तीनों ही टॉपिक हमारे को रिलेटेड है। क्लियर?
उसके बाद में प्रतिलोम संबंध की किसी संबंध अगर ए से बी में है तो आर इनवर्स जो है बी से ए में हो जाएगा। अगर आर में ए बी टाइप का पेयर दिख रहा है तो आर इनवर्स में बी ए पेयर बन जाएगा। क्लियर? संबंधों के प्रकार स्वतुल्य, सम्मित और संक्रामक। इससे रिलेटेड आपका एक कमेंट मैंने देखा था, आपने क्वेश्चन पूछा था, तो उसका सॉल्यूशन क्योंकि जवाब थोड़ा सा लंबा था तो मैंने वहां पर देना उचित नहीं समझा, और ऐसी परिस्थिति में मैं नेक्स्ट जो भी आपका लेक्चर होता है उसमें उसका आंसर आपको मिल जाएगा। पहले स्वतुल्य की बात कर लेते हैं। कोई संबंध है आर, कोई संबंध है आर, सेट ए में स्वतुल्य होगा यदि उस समुच्चय में जितने भी अवयव है ना, उस समुच्चय में जितने भी अवयव हैं उनका ए ए टाइप का कॉम्बिनेशन अगर उस रिलेशन में आपको दिख रहा है तो स्वतुल्य होगा। क्या कह रहा हूं कि किसी समुच्चय में जितने भी अवयव हैं उन सबके लिए ए ए टाइप का कॉम्बिनेशन, जैसे वन है तो वन वन टाइप का कॉम्बिनेशन, टू बी है तो टू टू का कॉम्बिनेशन, ये रिलेशन में अगर दिख जाता है तो स्वतुल्य कहते हैं। सम्मित क्या होता है कि कोई समुच्चय जिसमें कोई रिलेशन सम्मित होगा यदि उसमें ए बी जो है ना अगर वो आर में बिलोंग करता है तो बी ए बी आर में बिलोंग करे। यानी सम्मित कब होगा? जब रिलेशन में आपको जितने भी, मेरे शब्दों पर अगर आप ध्यान दोगे ना, आपके माइंड में जो कोई ना कोई कंफ्यूजन पल रहा होगा ना, उसका जवाब मिल जाएगा। किसी संबंध को अगर सम्मित कहना है या नहीं कहना है तो आपको क्या देखना है, उसमें जितने भी ए बी टाइप के आपको कॉम्बिनेशन दिख रहे हैं उनका उल्टा भी, सबका उल्टा भी उसी में होना चाहिए आर में। अगर ऐसा है तो सम्मित कहेंगे। क्लियर? संक्रामक का क्वेश्चन था आपका कि संक्रामक की डेफिनेशन क्या होती है कि A B belongs to R और B C belongs to R हो तो ए सी भी आर में होना चाहिए। क्लियर? आपका क्वेश्चन था कि sir A B B C अगर मान लो दो कॉम्बिनेशन दिख रहे हो तो ए सी दिख गया, तो ऐसे सभी कॉम्बिनेशन यानी ऐसे A B B C type के जितने भी कॉम्बिनेशन बन सकते हैं उन सबके लिए चेक करना, या एक पर पास हो जाए तो भी लिख देंगे कि यस संक्रामक है। तो आंसर है कि जितने भी ए बी और बी सी टाइप के आपको कॉम्बिनेशन उस आर में दिखते हैं ना, उन सबके लिए ए सी टाइप का कॉम्बिनेशन are में होना चाहिए, तब जाके आप उसको क्या कह सकते हो, संक्रामक कह सकते हो। उम्मीद है कि आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। प्रतिसम्मित, यदि आपको सम्मित जब चेक कर रहे थे ना, यानी कुछ ए बी पार्ट ऐसे दिख गए, यानी कम से कम एक ए बी ऐसा दिख गया जिसका उल्टा आपको नहीं दिख रहा था, तो सम्मित तो हुआ नहीं, फिर वो प्रतिसम्मित हो जाएगा। यानी यदि आर में कम से कम एक ए बी ऐसा हो, यानी एक कॉम्बिनेशन ऐसा हो जिसका बी ए पेयर आपको दिखाई नहीं दे, तो वो क्या हो जाएगा, आपके प्रतिसम्मित हो जाएगा। फिर तत्समक हो गया, तुल्यता संबंध की परिभाषा देख लो आप। और अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन पर।
तो रिवीजन आप लोगों का हो चुका है, दोनों ही लेक्चर में जो हमने पढ़ा था उसका रिवीजन मैंने आप लोगों को करवा दिया है। अच्छा लगा होगा आप लोगों को रिवाइज करके। शुरुआत कर रहे हैं। देखो ऑनलाइन क्लास का फायदा भी है तो नुकसान भी है। फायदा तो ये है कि आपको घर बैठे पूरा कंटेंट मिल जाता है। फायदा ये है कि मैं मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोगों को करवाने का प्रयास करता हूं। जो ऑफलाइन क्लास में पांच या दस क्वेश्चन ही हो पाते हैं वो तीस या चालीस क्वेश्चन तक पहुंच जाते हैं। उसके पीछे रीजन है कि एक्स्ट्रा अननेसेसरी जो डिस्टर्बेंस है वो नहीं होता है। और ऐसा भी नहीं है कि आपके क्वेश्चन को क्लियर नहीं कर पाते, मैं वो सारी बातें बोलने का प्रयास करता हूं जो एक नया शुरुआत करने वाला स्टूडेंट रिक्वायर्ड मतलब रिक्वायरमेंट महसूस करता है। क्लियर? तो स्टूडेंट यहाँ पर फायदा तो बहुत है, लेकिन नुकसान ये है कि कई बार क्या होता है कि हम पढ़ने बैठते हैं और पढ़ते पढ़ते हमारे दिमाग में कोई रील्स अगर मान लो देखने लग गए तो आधा टाइम हमारा वहां खर्च हो जाता है। और जो प्रोडक्टिव टाइम होता है ना, जिस टाइम में हमें पढ़ना चाहिए था, वो हमारा ऐसे इंटरटेनमेंट में ही निकल जाता है। थोड़ा सा ध्यान रखें और उस तरफ जाए ही नहीं आप। क्लियर? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की शुरुआत में कर रहा हूं। वैसे तो हमारे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन क्योंकि हम एस आर से से क्वेश्चन उठा रहे हैं तो उसमें मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। क्लियर? तो मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन होंगे या नहीं होंगे अभी देखते हैं। फिलहाल तो आप क्वेश्चन पर देखिए करना क्या है। ए आपको समुच्चय दे रखा है, जीरो उसमें एलिमेंट है, एक फाई नोटेशन लिखा हुआ है, एक फाई को भी कर्ली ब्रैकेट में लिखा हुआ है। और ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के लिया क्योंकि ये बहुत अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा, कंफ्यूज करने लायक क्वेश्चन लगा। अच्छा, मैं अगर ये कहता हूं ना कि एक समुच्चय जिसमें ए बराबर फाई है, इसका मतलब डेफिनेटली है, इसका मतलब डेफिनेटली ये है कि ए जो है एम्प्टी है। ए क्या है? एम्प्टी। लेकिन अगर मैं ये कहता हूं कि ए में आपको ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है ये, तो इसका मतलब ये एम्प्टी नहीं है क्योंकि इसके बाहर कर्ली ब्रैकेट में एक अवयव आ गया ना, इस वजह से। भाई ये भी कर्ली ब्रैकेट तो होता है लेकिन इसमें आता कुछ नहीं अंदर। अगर मैं ये कह दूं कि बताओ ये क्या है, रिक्त है कि अरिक्त है, तो आपका आंसर होना चाहिए सर ये तो अरिक्त है। क्यों? क्योंकि यहां तो फाई जो है ना वो कर्ली ब्रैकेट के अंदर है, तो फाई तो जैसे ए है ना वैसे ही नोटेशन हुआ, फिर जनरल नोटेशन तो हुआ, वो तो जानबूझ के फाई इसमें लिखा हुआ था कि आप उसको एम्प्टी की नजर से देखो। वही बात यहाँ पर हो रही है कि यहाँ पर एक समुच्चय दे रखा आपको ए, जिसमें तीन अवयव है, जीरो, फाई और curly bracket of phi. Clear? और आपके ऑब्जेक्टिव जो टाइप है वो कह रही है कि आप पावर सेट निकालो, यही तो कह रही है आपको क्वेश्चन का टाइप आपको ये कह रहा है कि आप पावर सेट बनाओ। तो मैं एक बार के लिए इसका पावर सेट बना लेता हूं, क्योंकि ए सेट में तीन अवयव है तो ऑब्वियस है कि number of element in power set जो कितने होंगे, टू की पावर थ्री यानी एट होंगे। क्लियर? तो मैं इसका पावर सेट बना रहा हूं और जिसमें मैं इनके अवयव देखो, सबसे पहले फाई आएगा, क्लियर, फिर इसके एक एक अवयव को लेकर जीरो, then फाइव, देन ये फाइव, ये कर्ली ब्रैकेट तो इसके साथ ही था, एक अपनी तरफ से भी तो लगाएंगे, तो इसके एक एक अवयव को लेकर बना दिए। अब दो दो अवयव को लेकर बनाने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ा सा स्मार्ट वर्क भी करेंगे। क्यों? क्योंकि आपके ऑप्शन में एक एक अवयव वाले ही तो लिखे हुए हैं, तो फिर स्टॉप हो जाइए ना। अब देखो, अगर मुझे ये पूछे कि बताओ जीरो और ए के बीच में क्या आएगा, तो मैं कहूंगा कि बिलोंग आएगा सर। क्लियर? क्योंकि ये इसका अवयव है। क्लियर? अब स्टूडेंट यहां पर आप देखो कि अगर मुझे ये कहे कि इसमें कौन कौन से अवयव है, तो ये, ये सब इसके अवयव है और अवयव के लिए बिलोंग का चिन्ह आता है। फाइव बिलोंग कर रहा है क्या पावर सेट में? डेफिनेटली फाइव जो है ना बिलोंग कर रहा है पावर सेट में। Curly bracket of phi belong कर रहा है क्या पीएम में? बिल्कुल बिलोंग कर रहा है, ये भी राइट है। Double curly bracket of phi belong कर रहा है क्या? बिल्कुल ये भी बिलोंग कर रहा है। तो तीन तीन इसमें राइट हो गए। जीरो बिलोंग कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है, क्योंकि जीरो के बाहर कर्ली ब्रैकेट नहीं लगा हुआ। क्लियर? तो तीनों इसमें राइट आंसर है। तो आपको ये नहीं देखना कि सर तीन तीन राइट कैसे हो गए। मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस, पहला ही क्वेश्चन ऐसा आ गया। अब मैं बढ़ता हूं सेकंड क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन देखो आप, ये कह रहा है कि ए में तीन अवयव है और बी में छह अवयव है, तो ए यूनियन बी में मैक्सिमम और मिनिमम अवयव लिखने हैं। अच्छा देखो, मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, देखो ए में आपके वन टू अवयव है और बी में है आपके three four, three four five भी लिख दो, मैं तो ये कह रहा हूं। अगर मैं आपको ये कहूं कि ए यूनियन बी लिखो तो आप क्या कहोगे सर इसमें one two three four five कितने अवयव आ गए? पांच आ गए। इसमें दो और इसमें तीन थे, तो ए यूनियन बी में पांच अवयव आ गए। क्लियर? लेकिन अगर मान लो मैं ये कहता हूं कि ए तो आपके वन टू है और बी है आपके वन टू थ्री, तो ए यूनियन बी में आपके क्या आएगा? तो आपके आएगा वन टू थ्री आएगा, ये आएगा ना, एक पार्ट है एक पार्ट, इसको समझो आप। ए में और बी में अगर डिफरेंट डिफरेंट अवयव है ना, सारे अवयव अगर डिफरेंट है तो ए यूनियन बी में उस स्थिति में मैक्सिमम अवयव आ रहे हैं। लेकिन ए और बी ऐसे हैं कि उसमें मैक्सिमम कॉमन है, अधिकतम अवयव क्या है? कॉमन है। जैसे इसमें वन टू है और इसमें वन टू थ्री है, तो ए यूनियन बी में फिर कम ही अवयव आएंगे और मिनिमम कितना आएंगे? एक दो तीन, तीन अवयव आ गए। क्लियर? तो यहां पर यह कह रहा है कि एक समुच्चय है जिसमें तीन अवयव है और दूसरा समुच्चय है जिसमें छह अवयव है, तो बताओ यूनियन में ए यूनियन बी में मैक्सिमम और मिनिमम कितने हो सकते हैं? देखो जाओ उधर, देखो उधर जाओ, मम्मा बुला रही है, जाओ।
देखो आप, मैं ए एक सेट मान लेता हूं, वन टू थ्री इसमें एलिमेंट है, क्लियर। अब मैं बी सेट ऐसा मान रहा हूं जिससे कि मैक्सिमम स्थिति में मुझे अवयव मिले नहीं ए यूनियन बी में। तो मैं बी में क्या मानने वाला हूं, चार पांच छह सात आठ और नौ, क्लियर। तो ए यूनियन बी में आपके कितने अवयव आ जाएंगे, तो one two three four five six, यानी नाइन एलिमेंट आ जाएंगे टोटल। और अगर मैं मिनिमम स्थिति में पहुंचना चाहता हूं ना, उस स्थिति में मैं बी क्या मानूंगा, वन टू थ्री को तो कॉमन ही रखूंगा जानबूझ के, फिर कुछ एक्स्ट्रा लिख देता हूं जैसे फोर फाइव सिक्स, क्लियर। तो इस स्थिति में ए यूनियन बी में आपके क्या आ जाएगा, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो इसमें कितने अवयव आ जाएंगे, छह अवयव आ जाएंगे, छह और मैक्सिमम पूछ रहा है ना, तो छह और नौ, वैसे उल्टा हो गया ऑप्शन, मैक्सिमम नाइन है और मिनिमम कितना है, तो सिक्स है, क्लियर। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी, मैक्सिमम और मिनिमम का कॉन्सेप्ट। ये वाला क्वेश्चन देखिए, ऐसे सभी क्वेश्चन जो आपको परेशान कर सकते हैं, क्योंकि इन सब का वेन डायग्राम बनाने में भी काफी टाइम खर्च होता है, बहुत सारी बातें खर्च होती है। आपको क्या तरीका लगाना चाहिए, कोई भी ए और बी सेट आप मान लो, क्योंकि इसमें दो ही तो संख्या दे रखे हैं ए बी, आप दो छोटे छोटे सेट मान लो। और सेट कैसे मानने चाहिए, ऐसे मानने चाहिए। देखो ए मान लो आप, अच्छा यूनिवर्सल की जरूरत पड़ सकती है क्योंकि डैश भी तो है ना, पहले ए लिख देता हूं मैं, फिर यूनिवर्सल बना लेंगे। ये वन टू, अब मैं बी जो है ना वो थ्री फोर नहीं लिखना चाहिए, टू थ्री लिखना चाहिए, एक आधा कॉमन भी रखो और डिफरेंट भी रखो। अच्छा ए और बी जो मैंने माना है ना उसको ध्यान में रखते हुए एक universal set, minimum universal set क्या मान सकता हूँ, वन टू थ्री फोर, ये यूनिवर्सल सेट हो गया, क्लियर। अब देखो ए डैश की मुझे जरूरत है तो ए डैश क्या हो जाएगा, ये थ्री फोर हो जाएगा, और बी डैश हमारा क्या हो जाएगा, तो बी डैश हो जाएगा आपके वन फोर। अब आप देखो ए यूनियन बी डैश लेना है, ए और बी डैश का यूनियन, ए और बी डैश का यूनियन क्या आ जाएगा आपके वन टू और फोर, और इसका क्या है डैश, इंटरसेक्शन ए डैश और बी का यूनियन, तो टू थ्री फोर आ जाएगा, टू थ्री और फोर आ जाएगा, और इसका भी डैश। अच्छा इसका डैश तो हो जाएगा आपके थ्री, इंटरसेक्शन इसका डैश हो जाएगा वन, और नथिंग कॉमन बिटवीन देम, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, क्लियर। अब बढ़ता हूं मैं आगे, एस आर श्रेणी में लास्ट में कुछ एग्जाम्पल ऐसे हैं जो सोल्व तो ज़बरदस्ती करते हैं तो हो ही जाते हैं आपसे, लेकिन इतनी ज़बरदस्ती भी नहीं करनी है। जैसे किसी क्वेश्चन का हंड्रेड परसेंट हम क्वेश्चन ले रहे हैं ना, तो उसमें से अगर आप नाइन्टी फाइव परसेंट क्वेश्चन कर रहे हो, पाँच परसेंट क्वेश्चन जो आपने दिमाग तो लगा लिया है, कर तो लिया है, लेकिन उसका, उसकी लेंथ इतनी बड़ी थी कि वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए व्यवहारिक नहीं है और उसकी कोई ट्रिक भी आपको दिखाई नहीं दे रही है, तो आप समझ लेना कि ये क्वेश्चन यूजफुल नहीं है हमारे लिए, आप उसको स्किप कर सकते हैं। क्लियर? एक समुच्चय ए जिसमें एम अवयव है और दूसरा समुच्चय बी जिसमें एन अवयव है, और दोनों के उपसमुच्चयों की संख्या का अंतर छप्पन है, तो बताओ एम और एन का मान क्या होना चाहिए। मैं आपको ये क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि यार अभी तो हमने रिवाइजन, रिवीजन किया है, अगर मैं आपको ये कहूं कि एक समुच्चय जिसमें एन अवयव है तो बताओ उसके उपसमुच्चय कितने होंगे, तो टू की पावर एन। अगर मैं आपको ये कहूं कि दूसरा समुच्चय जिसमें एम अवयव है उसके कुल कितने उपसमुच्चय होंगे, तो टू की पावर एम। तो दो समुच्चयों की उपसमुच्चय की संख्याओं का अंतर यानी टू की पावर आपको क्या दे रखा है, एक समुच्चय ए जिसमें एम अवयव है तो इसके उपसमुच्चय टू की पावर एम, इसके उपसमुच्चय टू की पावर एन, दोनों का अंतर कितना दे रखा है फिफ्टी सिक्स। तो एम और एन अब setisfy करो लो, अब सोल्व नहीं करना है तो setisfy कौन करेगा, ये कर जाएगा, टू की पावर सिक्स कर जाना चाहिए। देखो टू की पावर थ्री बराबर फिफ्टी सिक्स, क्योंकि देखो ना सिक्सटी फोर माइनस एट ये फिफ्टी सिक्स आ रहा है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। बस क्लियर। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी परेशान कर सकते हैं। क्वेश्चन तो कहाँ का लिंक कहाँ बिठा देते हैं, क्योंकि जब आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फिर ये नहीं देखते कि, कि, अ, कौन से टॉपिक का कॉन्सेप्ट जो है उठाकर कहाँ देना है, को रिलेटेड हो गई चीजें तो फिर आपको उलझाया भी जा सकता है। इस क्वेश्चन में आप देखो कि एक समुच्चय दे रखा है ए, जो y बराबर e की पावर x के रूप में दे रखा है, यानी इस समुच्चय में ऐसे पेयर आएंगे जो y बराबर e की पावर x को संतुष्ट करते हो, यानी इस समीकरण में आप x का मान रखते जाओ और y का मान आता जाएगा। जैसे x बराबर जीरो रखेंगे तो y बराबर वन आ जाएगा, तो जीरो वन एक पॉइंट हो गया, ऐसे बहुत सारे पॉइंट हो जाएंगे। ऐसे ही इसमें x बराबर जीरो रखोगे तो y बराबर zero zero one one two two three three, ऐसे बहुत सारे पॉइंट आ जाएंगे। क्लियर? तो आपको ये कह रहा है कि कौन सा कथन सत्य है। जब मैं यहां पर a बनाने का प्रयास करता हूं ना, a बनाने का, तो x बराबर जैसे मैंने जीरो रखा तो y बराबर वन आ गया, x बराबर वन रखा तो ये e आ गया, टू रखा तो e स्क्वायर आ गया, माइनस वन रखा तो e की पावर माइनस वन आ गया, ऐसे ये a बना। और b इसमें क्या आ जाएगा, जीरो रखेंगे तो zero zero one one two two और माइनस वन माइनस वन, ऐसे बन जाएगा। क्लियर? आप देखो यहाँ पर ए के सभी अवयव बी में मौजूद है क्या? नहीं है। देखो ना, ए सबसेट है क्या बी का? वन ई इसमें, इसमें वन ई आएगा, कभी नहीं आएगा, क्योंकि वन रखने पर तो वन आ रहा है तो वन ई आएगा, ये है ही नहीं। बी सबसेट है क्या ए का? यानी बी के सभी एलिमेंट इसमें है क्या? तो जीरो जीरो इसमें, जीरो जीरो इसमें क्या? नहीं है। इसमें तो जीरो रखने पर जीरो आ रहा है, इसमें जीरो रखने पर वन आ रहा है, पोजीशन बनेगी नहीं। ये कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये दोनों तो हो गए आपकी कैंसिल। अब आप देखो ए और बी का यूनियन लेने पर ए आएगा क्या? तो ए और बी का यूनियन लेने पर ए कहाँ आएगा? ए और बी समान है ही नहीं, डिफरेंट टाइप के। देखो ना, ए और बी का यूनियन लेता हूं तो जीरो जीरो नया शामिल हो जाएगा, वन वन नया शामिल हो जाएगा, टू टू नया शामिल हो जाएगा, बी के अभी भी आएंगे तो ये भी गलत है। ए और बी का इंटरसेक्शन क्या है? देखो इनमें और इनमें कॉमन क्या है? कुछ भी कॉमन नहीं है। क्लियर? तो यहां पर आपकी क्या आ जाएगा? ए और बी का जो इंटरसेक्शन है वो आपके आ जाएगा फाइव आ जाएगा। क्लियर? ए इंटरसेक्शन बी हमने निकाला, ए और बी का इंटरसेक्शन आपके क्या आ जाएगा? फाइव आ जाएगा। जाओ, अच्छा इसका एक मेथड तो ये है, एक और मेथड हमारे पास, सेकंड मेथड। ये तो फर्स्ट ट्रायल हो गया, अब इसका मैं सेकंड मेथड ले रहा हूं। अच्छा, सोचने के तरीके तो विकसित करने हैं हमें कि किसी भी क्वेश्चन को सोचने के कितने एंगल हो सकते हैं, और यही तो हमें सीखने हैं कि प्रेजेंस ऑफ माइंड, वहां पर जो एग्जाम देने जाएंगे वहां पर प्रेजेंस ऑफ माइंड ही होता है सब कुछ। क्योंकि आपने महसूस किया होगा, जो, जो एक्सपीरियंस होल्डर है ना, उन्होंने ये महसूस किया होगा कि आपको एग्जाम हॉल के बाहर आने के बाद पांच छह क्वेश्चन और आते हैं, वहां नहीं आते हैं, बाहर निकलने पर आते हैं। वहां तो आप प्रेशर लेकर जाते हो, दिमाग पर बोझ ही लेकर जाते हो, और जो बोझ लेकर जाते हैं ना, ऐसे बहुत सारे ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं, दो कम समकक्ष स्टूडेंट हैं, एक का सिलेक्शन हो रहा है दूसरे का नहीं हो रहा, जबकि दोनों ही पढ़ाई करते समय बराबर परफॉर्मेंस दे रहे थे, वो ये एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन दूसरे का सिलेक्शन नहीं हो रहा, एक का हो जाता है। रीजन उसके पीछे एक ही सबसे बड़ा कारण है कि एक अपने आप में बहुत ज्यादा प्रेशर, खुद को ज्यादा प्रेशर देता है, और इस चक्कर में वो बहुत इजी अप्रोच के क्वेश्चन है ना, उसकी, उसके कॉन्सेप्ट तक ही नहीं पहुंच पाता है। उसको लगता है कि यार ये तो इतना आसान नहीं हो सकता, वो हमेशा ही दबा ही रह जाता है। और अगर आपको इस दबाव को कम करना है ना, तो आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी होगी, बहुत सारी प्रैक्टिस करनी होगी, और खूब सारे टेस्ट भी आपको देने होंगे, और टेस्ट सीरीज भी हम यहाँ पर आप लोगों के लिए लेकर आएंगे जिसमें बेहतरीन क्वेश्चन शामिल करेंगे। क्लियर? तो दोस्तों यहाँ पर इसका सेकंड जो वे है वो क्या हो सकता है कि मैं इस बार इसका डायग्राम बना लेता हूं, और क्योंकि आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो हर एक वो चीज जो आपको याद करनी पड़ सकती है करनी ही चाहिए। यहाँ कोई एक्सक्यूज तो चलता ही नहीं है, सर ये भी याद होता है क्या, ये बात नहीं चलती है, यहाँ तो होना ही चाहिए। जैसे अगर मैं आपको ये कहूँ कि y बराबर e की पावर x का डायग्राम नहीं बना सकते हो क्या? आप कहोगे सर बना लेंगे, इसमें क्या दिक्कत है, ये तो बहुत आसान है। ये y बराबर e की पावर x का डायग्राम, क्लियर। ये y बराबर x का डायग्राम है, नॉट e की पावर x का डायग्राम। अब y बराबर x एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, इसका डायग्राम ऐसे बनेगा ये इस तरीके से, क्लियर। तो बताओ दोनों किसी भी एक पॉइंट पर काट रहे हैं क्या? नहीं काट रहे हैं। तो जब काट ही नहीं रहे हैं इसका मतलब कॉमन एलिमेंट नहीं है, तो नहीं है तो फिर यहाँ पर इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। और अगर कोई कहे कि सर ये डायग्राम तो हम याद कर लेंगे, लेकिन फिर भी बात यह है कि हमें कैसे पता चलेगा कि काट रहे हैं कि नहीं काट रहे हैं, इस बात की सत्यता तो थोड़ी डाउटफुल, और मैं भी मानता हूँ कि ये बात सही भी है। तो फिर हमारे पास एक समाधान है, जैसे x प्लस वाई एक रेखा है, x प्लस वाई बराबर वन, एक रेखा है x माइनस वाई बराबर वन। मैं कह रहा हूँ कि इन दोनों का कटान बिंदु निकालो आप, तो आप क्या करोगे, x की वैल्यू इससे निकाल कर इसमें रख दो, या फिर दोनों को ऐड करवा दो, लेस करवा दो, ऐसे तो कुछ करते हो। यही प्रोसेस यहाँ लगा लेते हैं ना, कटान बिंदु होगा तो सामने आ जाएगा, नहीं होगा तो रिजेक्ट हो जाएगा, क्लियर। तो देखो आप यहाँ पर y is equals to e raise to power x and y is equals to x, ये इक्वेशन फर्स्ट और ये इक्वेशन सेकंड दोनों ही y के बराबर है। तो मैं फर्स्ट को अगर सेकंड के बराबर लेता हूँ तो e की पावर x बराबर क्या आ गया आपके x। अब x की वैल्यू कैसे निकालें, तो आप log ले लो, log e की पावर x बराबर में log x, तो ये x आगे आ जाएगा, log e रह जाएगा और ये log x पावर आगे आती है ना। चार फॉर्मूले जो लिखा है तो नहीं अभी तक, क्योंकि log से रिलेटेड अभी तक पहुंचे नहीं हम, फिर भी मैं बोल देता हूं आप लिख लेना, और फॉर्मूले की कॉपी एक अलग बना लेना जिसमें 15-20 पेज की बिल्कुल सेपरेट कॉपी हो, जिसमें केवल फॉर्मूले ही हो और कुछ भी नहीं हो, या फिर कॉन्सेप्ट की जो कॉपी है वो भी आपके चल जाएगी, लेकिन कुछ फॉर्मूले ऐसे होते हैं जो बार बार काम है। मैं तो कह रहा हूं कि आप ब्रीफली है ना फॉर्मूले की एक कॉपी अलग बना लेना 15-20 पेज की बस। मैं कह रहा हूं कि log m की पावर n होता ना तो n आ गया जाता, log m इंटू n होता तो log m plus log n, log m upon n, log m minus log n, clear. और अगर मान लो log का बेस और ये संख्या अगर समान होती है तो दोनों का रिजल्ट वन होता है, ये रिजल्ट होता है वन। तो x बराबर क्या आ गया, log x आ गया। x की वैल्यू क्या आ गई, log x के बराबर। ऐसा x बताओ जिस पर log x का मान भी उतना ही आता हो। जैसे अगर मैं x बराबर जीरो रखता हूं तो log जीरो तो माइनस इनफाइनाइट हो जाता है, तो संभव ही नहीं। X बराबर अगर मैं वन रखता हूं तो log वन जीरो हो जाता है, तो वन जीरो के बराबर होता ही नहीं। ऐसा कोई भी x नहीं है जिस पर ये दोनों रिजल्ट जो है सेम हो सकते हैं, तो x पॉसिबल ही नहीं है। ऐसा x संभव नहीं है। और ऐसा x अगर संभव नहीं है, अगर ऐसा x संभव नहीं है तो फिर आपको पॉइंट मिला ही नहीं। इसका मतलब A इंटरसेक्शन B आपके फिर से क्या हो गया, हाई हो गया। थोड़ा सा उसके बजाय ये डिफिकल्ट है, लेकिन आपको ये भी समझना है, क्लियर। आज हो सकता है मुश्किल हो, लेकिन अगले क्वेश्चन का ये आधार भी बन सकता है कभी कभी।
हाँ भाई, ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, इसका आप ध्यान से देखें। इसमें आप देखो, अच्छा देखो, अगर मैं आपको ये कहूँ कि साइंस का एक विद्यार्थी है, यानी विज्ञान संकाय में तिरसठ परसेंट ने तो ले रखी है फिजिक्स और छिहत्तर प्रतिशत जो है उसने ले रखी है केमिस्ट्री, यूँ मान लो आप, या फिर बायोलॉजी मान लो आप। क्लियर? एक बात बताओ, विज्ञान संकाय में केवल ये दो ही चीजें शामिल होगी कि फिजिक्स और बायोलॉजी? नहीं, उसमें फिजिक्स के साथ केमिस्ट्री और मैथ्स भी तो है, विज्ञान संकाय में और भी तो एक्स्ट्रा है। अभी जो बचे हुए हैं जिसमें केमिस्ट्री, मैथ्स और, और क्या रह गया, जो भी आपके रिमेनिंग रह गए वो पार्ट भी तो है, क्योंकि पीसीबी और पीसीएम चार, चार विज्ञान संकाय में माने जाते हैं ना, इसमें से दो ही दे रखे हैं। तो ऐसे ही आठ सब्जेक्ट में, आर्ट्स में बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं और भी ज्यादा होते हैं, यहाँ पर दो की चर्चा की गई। ये कह रहा है कि कला संकाय में तिरसठ परसेंट ने तो इतिहास ले रखा है और छिहत्तर परसेंट ने समाजशास्त्र ले रखा है। एक्स प्रतिशत ऐसे है जिन्होंने दोनों ले रखा है, एक्स प्रतिशत ऐसे है जिन्होंने दोनों ले रखा है। तो आपको बताना कि एक्स कितना होगा, यानी एक्स बराबर थर्टी नाइन होगा कि बराबर सिक्सटी थ्री होगा कि एक्स की वैल्यू इस रेंज में होगी या ये गलत डेटा है। तो देखते हैं यहाँ पर। सबसे पहले आप देखो कि मैं हिस्ट्री पहले सबसे पहले मान ले, मान लेता हूं कि उस कला संकाय में, कला संकाय में छात्र यानी number of element in universal set में मान लेता हूं सौ, ये मान लेता हूं। तब आपको हिस्ट्री में कितने दे रखे हैं सिक्सटी थ्री, और सोशल साइंस सोशियोलॉजी इसमें आपको कितने दे रखे हैं सेवेंटी सिक्स दे रखे हैं। समाजशास्त्र में आपको दे रखे हैं सेवेंटी सिक्स दे रखे हैं। क्लियर? एक बात बताओ, एच और एस के अगर विद्यार्थियों की संख्या को जोड़ते हैं तो ये तो एक सौ चालीस हो जाता है, तो संभव ही नहीं है। उसमें कला संकाय में टोटली सौ विद्यार्थी थे और उसके जो तीन चार सब्जेक्ट, पांच छह सब्जेक्ट रहते हैं कला संकाय में, उन सबकी संख्या मिलाकर ही आपके सौ होनी थी। यहाँ तो दो की मिलाकर ही सौ से पार हो रही है, तो ये तो संभव नहीं है। क्लियर? तो देखो यहाँ पर ये जो है ना number of element in H union S जो है ना, इसका रिजल्ट आपके हंड्रेड या हंड्रेड से कम ही हो सकता है, इससे ज्यादा तो नहीं हो सकता, ये तो कंफर्म मैटर है। क्लियर? अब आप देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है, number of element in H minus number of element in H intersection S, ये कितना होगा, लेस देन हंड्रेड होगा। ये तो सिक्सटी थ्री सेवेंटी सिक्स माइनस इसका पता नहीं, और ये आपके हंड्रेड का। तो ये जो आपके number of element in H इंटरसेक्शन एस ये कितना आ जाएगा आपके ग्रेटर देन फोर्टी आ जाएगा। ये आ गया डेटा, क्लियर। यानी एच इंटरसेक्शन एस फोर्टी सिक्स ही हो गया ना, नहीं यार गलत कर दिया मैंने, मैं जल्दबाजी में इसको सेवेंटी सेवन समझ रहा था। आ, कितना हो जाएगा ये एक सौ चालीस ना तो कितना हो गया थर्टी नाइन, ये थर्टी नाइन हो गया, वन थर्टी नाइन है ये, तो वन थर्टी नाइन में को हंड्रेड में से लेस करोगे तो थर्टी नाइन, यानी कम से कम कॉमन एलिमेंट जो है ना थर्टी नाइन है, कम से कम कॉमन एलिमेंट कितने हैं थर्टी नाइन, उससे ज़्यादा ही होंगे। तो आपके पास एग्जैक्ट डेटा तो अभी नहीं आया। अब आप क्या करोगे, अब आप थोड़ा सा क्वेश्चन को डाइवर्ट करोगे। देखो कैसे, इसके बाद में दो पार्ट का। एक बात बताओ, ये एच इंटरसेक्शन एस जो है ना, या तो एच का सबसेट होगा, यूँ समझो आप, एच इंटरसेक्शन एस ये किसका सबसेट होगा, एच का, या फिर एच इंटरसेक्शन एस जो है वो सबसेट होगा आपके एस का। अरे भाई इंटरसेक्शन हमेशा ही किसी एक समुच्चय का तो सबसेट होगा ना, जैसे एच इंटरसेक्शन एस एच का सबसेट हो, या फिर एच इंटरसेक्शन एस जो है एस का भी सबसेट हो, दो सबसेट तो दोनों का ही होगा। अच्छा एक बात तो, अगर ये इसका सबसेट है तो इसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट होंगे ना एच इंटरसेक्शन एस, वो आपके number of element in H से कम ही होंगे आपके, क्लियर, या फिर ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, इक्वल हो सकता है। ऐसे ही number of element in H intersection S जो होंगे उनकी संख्या number of element in S से कम या बराबर हो सकती है। तो ये तो हमें पता नहीं एच इंटरसेक्शन एस, लेकिन ये हमें पता है कि ये 63 दे रखा है और ये आपको कितना दे रखा है, 76 दे रखा है, 76। अब आप इन तीनों ही डेटा को अगर एक नंबर लाइन पर लेकर आते हो तो आपका आंसर आ जाएगा, परफेक्ट आंसर। इसीलिए मैं कह रहा था कि ये क्वेश्चन जो है ना थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें आपको दे रखा है एक तो 39, एक आपको दे रखा है 63, एक आपको दे रखा है 76, और तीनों की एक नंबर लाइन बना रहा हूं मैं। देखो एक नंबर लाइन हम बना रहे हैं। ये तो क्या कहता है कि एच इंटरसेक्शन एस में अवयव 39 या उससे ज्यादा होंगे, तो ये आपको इधर लेकर चलेगा, क्लियर, ये तो आपको इधर लेकर चलेगा। उसके बाद में ये कह रहा है कि एच इंटरसेक्शन एस के अवयव जो है 63 या उससे कम होंगे, तो ये आपको इधर लेकर चलेगा। ये कह रहा है कि एच इंटरसेक्शन एस के जो एलिमेंट हैं वो आपके 76 से कम होंगे, क्लियर। तो बताओ इसमें कॉमन क्या है, कॉमन क्या है, कॉमन आंसर ही तो दिया जाएगा। तो ये पार्ट इसका कॉमन रहा और ये पार्ट इसका कॉमन है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ये 63 से 39 से तो ज़्यादा और 63 से कम, यानी 39 less than equal x less than equal 63। तो ये इसका राइट आंसर है। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन था, लेकिन इस जैसे और भी क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं और ये क्वेश्चन आपके लिए बेहतरीन है और मैं आपको इसमें एक बहुत बढ़िया लॉजिक सिखाने वाला हूँ जो अगले क्वेश्चन में शामिल है। क्लियर? अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पर। थोड़ा सा मैं साइड में भी हट जाता हूँ, ठीक रहेगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ये भी चाहते हैं कि हम तो पढ़ाते वक्त ही लिख लें तो बढ़िया रहेगा, और मुझे इस बात का भी एहसास है। अब आप देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना चाहिए। और ये क्वेश्चन है ना बहुत, अ, ज़्यादा ट्रेंडिंग में रहा हुआ क्वेश्चन है। आप एसएससी के कोई भी एग्जाम दो, पटवारी का दे लो, या छोटे मोटे जितने भी एग्जाम होते हैं ना, उसमें इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। और क्योंकि हम तो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं तो हमारी अप्रोच वेन डायग्राम टाइप की भी तो हो सकती है। बाकी के लिए वेन डायग्राम बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक हो, लेकिन हमारे लिए बहुत आसान हो सकता है। और इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन है उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डायग्राम से कीजिए, फॉर्मूले की जरूरत नहीं है। आप जब फॉर्मूला डायग्राम फेल हो जाएगा तो फॉर्मूला भी लगा लेंगे, क्या दिक्कत, दोनों ऑप्शन है। देखो एक हजार परिवारों में, एक हजार परिवार है, किसी गांव में है, शहर में है, कहीं भी है, एक हजार परिवारों में से चालीस प्रतिशत समाचार ए, बीस प्रतिशत समाचार बी और दस प्रतिशत समाचार सी पढ़ते हैं। पांच प्रतिशत ए व बी दोनों प्रकार का मंगाते हैं। तीन प्रतिशत जो है बी और सी समाचार पत्र पढ़ते हैं। चार प्रतिशत ए व सी और दो प्रतिशत ऐसे हैं जो तीनों प्रकार का अखबार पढ़ते हैं। तो केवल ए समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या आपको चाहिए। तो ध्यान से देखना है यहाँ पर, ये तो है आपके वो गांव जिसमें एक हजार परिवार रहते हैं, और ये है अखबार ए पढ़ने वालों की संख्या, बी अखबार पढ़ने वालों की संख्या और सी अखबार पढ़ने वालों की। कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए आपको? क्या कह रहा है कि दो प्रतिशत ऐसे हैं जो तीनों अखबार पढ़ते हैं, तीनों प्रकार के अखबार पढ़ते हैं। तो आप जो सबसे ज्यादा कॉमन पार्ट है ना वहां से शुरुआत करो, फिर ये तीनों का कॉमन पार्ट भर जाएगा, फिर दो दो का कॉमन पार्ट भरेंगे, फिर सिंगल सिंगल का भरेंगे और फिर खाली स्पेस का भी भर देंगे। क्लियर? तो दो प्रतिशत ऐसे हैं जो तीनों अखबार पढ़ते हैं, तो एक हजार का दो प्रतिशत कितना हो जाएगा आपके, बीस ऐसे हैं जो दोनों प्रकार का अखबार पढ़ते हैं आपके, ये बीस। अब दो दो में ले लो, ए व सी चार प्रतिशत ऐसे हैं जो ए और सी प्रकार का पढ़ते हैं। एक हजार का चार प्रतिशत चालीस होता है, तो ए और सी के बीच में जो कॉमन पार्ट है ना उसमें चालीस लिखने, बीस तो आ चुके हैं, अब तो आपको बीस ही तो लिखने हो गए ना, देखो चालीस ऐसे। फिर तीन प्रतिशत जो है बी व सी पढ़ते हैं, बी व सी तीन प्रतिशत का मतलब तीस, तो बी व सी का जो कॉमन पार्ट है उसमें तीस लिखने, तो ये दस और लिखने रहे।
पाँच प्रतिशत ए और बी का पढ़ते हैं, तो ए और बी में पचास लिखने हैं, बीस तो लिख चुके हो, तीस और लिख दो, ये हो गया काम। अब फिर से उल्टा जाओ, दस प्रतिशत ऐसे हैं जो सी प्रकार का पढ़ते हैं, दस प्रतिशत का मतलब सौ, तो सी में सौ करने हैं, पचास तो हो गए, पचास और लिख दो। उसके बाद बीस प्रतिशत जो है समाचार बी पढ़ते हैं, यानी दो सौ, ये कितने हो गए, साठ तो हो गए ना, एक सौ चालीस और लिख दो। चालीस प्रतिशत जो है समाचार ए पढ़ते हैं, तो सत्तर तो हो गए, चार सौ में से सत्तर जाएंगे तो कितने रह जाएंगे, तीन सौ तीस। और अब तो मैं कहूँ कि समाचार पत्र नहीं पढ़ने वाले कितने हैं, तो गांव में एक हज़ार लोग थे, इनकी टोटल कर लो आप, तीन सौ साठ, चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, छह सौ, तो यानी बाहर जो है ना आउटर पार्ट में अब चार सौ लोग रह जाएंगे। चार सौ लोग ऐसे हैं जो अखबार अखबार पढ़ते ही नहीं। क्लियर? तो क्वेश्चन जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं ना उन सबके आंसर आप दे सकते हो। देखो केवल ए समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या होगी तीन सौ तीस, केवल ए समाचार पत्र पढ़ने वाले, केवल ए, केवल बी और केवल सी समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या तीन सौ तीस प्लस एक सौ चालीस प्लस पाँच पचास। समाचार पत्र नहीं पढ़ने वाले हो गए आपके चार सौ। समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या कितनी हो गई तो छह सौ। सभी प्रकार के क्वेश्चन का आंसर आप बहुत आसानी से दे सकते हो आप यहाँ पर। क्लियर? अब क्वेश्चन क्या कह रहा है एट्थ वाला, ये कह रहा है कि एक संबंध है आर जिसमें ए बी टाइप के पेयर लिखने आपको, और वो पेयर आपके इस प्रकार बनेंगे कि पहली संख्या छोटी हो दूसरी से या पहली और दूसरी बराबर हो। तो आप अच्छा ए और बी रियल में से लेने हैं, तो रिलेशन जो है किस प्रकार का होगा, स्वतुल्य होगा, सममित होगा, संक्रामक होगा, तीनों की बातें कह रहा है। क्लियर? और यहाँ पर ये जो उल्टा लिखा हुआ है इसको मैं सीधा कर देता हूँ, एक ऑप्शन यहाँ पर गलत टाइपिंग हो गई, संक्रामक, क्योंकि आंसर यही है और यही गलत टाइप हो गया। देखो मैं इस क्वेश्चन को दो तरीके से आप लोगों को करवाने वाला हूं। आप हो सकता है कि अब तक एक मेथड से करते आए हो, दूसरी अप्रोच आपको ठीक नहीं लगती हो, लेकिन दोनों ही अप्रोच से हम इस क्वेश्चन को करने वाले हैं। देखो दोनों ही अप्रोच से कैसे क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले मैं स्वतुल्य की जांच कर रहा हूं। स्वतुल्य में क्या होता है कि ए ए जो है उसकी गारंटी देनी है कि वो आर में हो जाएगा। क्लियर? देखो यहां पर ए बिलोंग्स टू आर मैंने लिया, मैंने एक संख्या ले ली जो रियल नंबर में दिख रही है, क्योंकि आपके जो समुच्चय है ना ए, उसकी पोजीशन पर रियल नंबर है।
भाई स्वतुल्य क्या होता है? स्वतुल्य सममित संक्रामक जब भी हम देखते हैं तो हम सेट को देखते हैं कि उस सेट में जितने भी अवयव हैं उन सबका कॉम्बिनेशन ए ए टाइप का कॉम्बिनेशन आर में होना चाहिए, यही तो देखते हैं। वो सेट जो ए है ना उसकी जगह रियल नंबर है, क्लियर। और रिलेशन को भी आर ही नाम दे रखा है, तो आप समझ जाना। ए बिलोंग्स टू आर है तो हमें चेक करना है कि ए ए जो है वो भी किसमें होना चाहिए, बिलोंग्स टू आर होना चाहिए। A A belongs to relation होना चाहिए, आर मतलब रिलेशन। तो अच्छा देखो ये रिलेशन ये ए आर में होगा यदि इस शर्त का पालन कर जाए तो। देखो क्या आपको लगता है कि A A A less than equal A में से कोई एक कंडीशन सत्य है, या तो ए ए से छोटा हो या फिर बराबर हो, जो सत्य है बराबर तो है ना, दोनों कंडीशन एक साथ तो सत्य होने चाहिए, जो सत्य है इसका मतलब स्वतुल्य तो हो गया। उसके बाद मैं बात करता हूं संक्रामक की, सॉरी सममित की। सममित में हम क्या करते हैं, एक कंडीशन लेकर चलते हैं, let A B belongs to R हम लेकर चलते हैं, A B belongs to R लेकर चलते हैं और देखते हैं कि बी ए बी आर में है या नहीं। एक बात बताओ, A B belongs to R ले रहे हो, इसका मतलब आपने ये मान लिया कि A less than equal B की कंडीशन ट्रू, क्लियर। एक बात बताओ, B A less than equal B को B less than equal A लिख सकते हो क्या? नहीं लिख सकते। देखो कैसे, B less than equal A जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। उसका कारण भी दोगे आप कि एक बात बताओ, वन टू जो है ना वो आर में है, क्योंकि एक छोटा है दो से, एक छोटा है ना दो से, एक छोटा है दो से, one is less than equal to, less than equal to है, लेकिन two one does not belongs to R है आपके, two one does not belongs to R, क्यों? क्योंकि two is not less than और इक्वल टू वन, न तो छोटा है नहीं बराबर है, तो फिर ये सममित नहीं है, सममित नहीं है इस तरीके से। अब कोई ये कहे कि सर वन वन तो बिलोंग कर रहा है आर में, वन वन अगर भाई वन टू मत लो और वन वन ले लो, तो बात यह है कि जितने भी ए बी है ना उन सबका बी ए होना चाहिए, क्लियर। फिर मैं बात करता हूं संक्रामक की। संक्रामक में क्या करते हैं, ए बी और बी सी लेकर चलते हैं और ए सी बताते हैं। A B belongs to R हमने लिया और बी सी बिलोंग्स टू भी हमने क्या लिया, देखो A B belongs to R ले रहे हैं, implies that A less than equal है बी से। ये तो हम लेट करके चलते हैं दोनों कंडीशन, ए बी और बी सी तो हमने आर में मान लिए, ए बी आर में मान रहे हैं, इसका मतलब ए लेस देन इक्वल है बी के, बी ले बी सी आर में मान रहे हैं, इसका मतलब बी भी लेस देन इक्वल है सी के। एक बात बताओ, ए अगर छोटा है बी से और बी छोटा है सी से, तो क्या ए छोटा नहीं होगा सी से? डेफिनेटली होगा ना। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो ना, इन दोनों कंडीशन को मिलाकर ए लेस देन इक्वल होगा सी के, और इसका मतलब ए सी भी आपके किसमें बिलोंग करेगा, आर में। तो ये संक्रामक हो जाएगा, ये आपके क्या हो जाएगा, संक्रामक हो जाएगा। एक तरीका तो ये है, और दूसरा तरीका क्या है देखो कि आप ना उस पूरे रिलेशन को ही बना लेते हैं। ये भी एक अच्छा मेथड है। देखो पहला क्वेश्चन है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारी बातें आपके दिमाग में चल रही होगी। इस टाइप का क्वेश्चन एक्सरसाइज में पहले भी लिया था हमने, अब दोबारा ले रहे हैं। देखो कि स्वतुल्य में तो हम क्या करते हैं कि जितने भी ए हैं उन सबका ए ए आर में होना चाहिए। सममित में क्या करते हैं कि ए बी लेकर चलते हैं और बी सी को चेक करते हैं। संक्रामक में क्या करते हैं, ए बी और बी सी दोनों को लेकर चलते हैं और ए सी को चेक करते हैं। ये होता है। क्लियर? अब मैं दूसरी अप्रोच ये लगा रहा हूं कि यार यहां पर है ना समुच्चय ए तो क्या है, रियल नंबर का ही है, और उस रियल नंबर में क्या है कि सारी संख्या है कि माइनस अनंत से प्लस अनंत, एक आधी लिखो तो लिख दो, minus two, minus one by two, zero, one, two, ऐसे बहुत सारे नंबर है, और बीच में भी काफी डेंसिटी है। वैसे तो कर्ली ब्रैकेट में लिखना ही गलत है, रियल नंबर को कर्ली ब्रैकेट में लिखना ही गलत है, लेकिन मैंने एक समझाने के उद्देश्य से ये सारी संख्याएं लिखी है। Minus infinite to plus infinite है, और वन और टू के बीच में जितने भी नंबर है वो सब भी इसमें है। क्लियर? अब आप देखो जो रिलेशन बनेगा ना, उस रिलेशन में इसमें से वो संख्याएं उठानी है जो इसको सेटिस्फाई करे। तो क्या जीरो जीरो ले सकता हूँ? बिल्कुल ले सकते हो, क्योंकि जीरो छोटा है। जीरो के साथ वन ले सकते हैं क्या? क्योंकि शर्त ये कि या तो बराबर हो या पहली संख्या दूसरी से छोटी हो। जीरो टू भी ले सकते हैं ऐसे। फिर वन वन ले सकते हैं, वन जीरो नहीं ले सकते, देखो वन जीरो नहीं ले सकते, वन टू ले सकते हैं, वन थ्री ले सकते हैं, इस तरीके से। फिर टू वन ले सकते हैं, नहीं ले सकते, टू टू, फिर टू थ्री ये ले सकते हैं। क्लियर? तो ये तो हो गया आपके एक रिलेशन। अब आप है ना अपना आंसर फटाफट दे सकते हो। जैसे मुझे स्वतुल्य के बताना है, स्वतुल्य में हमें ये चेक करना है कि समुच्चय ए में जितने भी अवयव है ना उन सबका समान युग्म इसमें दिख जाएगा। जैसे माइनस टू है तो क्या माइनस टू माइनस टू दिख जाएगा? बिल्कुल दिख जाएगा ना, वो तो लिखा नहीं क्योंकि बहुत सारी संख्या है। जैसे इसमें जीरो है तो zero zero one one two two three three four four सभी दिख जाएंगे, क्योंकि सभी A less than equal B में से किसी एक कंडीशन को तो सेटिस्फाई करें बराबर वाली को, तो स्वतुल्य तो हो जाएगा। फिर सममित है या नहीं है? सममित में क्या करते हैं कि अगर आपने रिलेशन तैयार कर ही लिया ना तो फिर आप देखो कि डिफरेंट टाइप का युग्म चूज करो, समान वाला तो यस में आंसर देता है। जैसे ये जीरो वन है तो वन जीरो है क्या? जीरो वन है तो क्या वन जीरो है क्या? वन जीरो कैसे होगा? पहली संख्या छोटी होनी चाहिए, दूसरी बड़ी होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। तो यहां पर सममित नहीं है क्योंकि जीरो वन तो आपको आर में दिखाई दे रहा है, बट but one zero does not belongs to R है। जीरो वन तो आर में, लेकिन वन जीरो आपके आर में नहीं है। संक्रामक, संक्रामक है या नहीं है? तो दो कॉम्बिनेशन, तीन कॉम्बिनेशन जितने बन सकते हैं। देखो जैसे जीरो वन है, अब वन से स्टार्ट होने वाला वन टू है, डिफरेंट टाइप का ही लो। मैंने आपको लेक्चर टू में बताया था डिफरेंट टाइप के लेने में ज़्यादा फायदा रहता है, टाइम कम खर्च होता है, क्योंकि समान वाला हमेशा यस में आंसर देता है। जीरो वन और वन टू, तो फिर आप जीरो टू देखोगे तो जीरो टू मिल जाएगा, क्योंकि जीरो टू जीरो छोटा है और दो बड़ा है, मिल जाएगा। और वन से स्टार्ट होने वाले देख लो, जीरो वन और वन थ्री ले रहे हो तो जीरो थ्री मिल जाएगा। क्लियर? तो स्टूडेंट हमेशा ही मिल जाएगा। और भी कोई कॉम्बिनेशन जैसे वन टू और टू थ्री, तो वन थ्री आपको ये मिल जाएगा, तो संक्रामक भी है। तो आपका आंसर क्या होगा? स्वतुल्य और संक्रामक, लेकिन सममित नहीं, ये आपका आंसर। क्लियर? अब ये देखो आप, इसकी मैंने संख्याएं पहले ही लिख दी है ताकि टाइम बच जाए मेरे थोड़ा सा। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, आर बराबर एक्स वाई, यानी इस रिलेशन में ऐसे युग्म लेने हैं जिसमें एक्स और वाई दोनों तो नेचुरल नंबर में बिलोंग करें। किसमें बिलोंग करें? नेचुरल नंबर में। साथ ही साथ वो दोनों नेचुरल नंबर जो है इस इक्वेशन को भी setisfy करने चाहिए। तो सेट ए तो क्या हो गया आपके, सेट ए यानी ए की पोजीशन पर तो आपके आ जाएगा नेचुरल नंबर, और जिसमें आपके one two three four five ऐसे सभी। ये तो सेट ए हो गया जिसमें आपके नेचुरल नंबर है one two three and so on. और उसके बाद में आपके इक्वेशन दे रखी है ना, उसमें से y की वैल्यू निकाल ली मैंने forty one minus two. Question क्या कर रहा है इसको समझ लो आप। ये कह रहा है कि आपको ऐसे इस रिलेशन में ऐसे पेयर लेने हैं जो इस समीकरण को भी संतुष्ट करे और दोनों ही नेचुरल भी हो। क्लियर? तो देखो आपने नेचुरल नंबर का पूरा सेट बना लिया और y बराबर ये समीकरण लीजिए। अब इसमें से x की वैल्यू लिखते जा रहे हो, वन रखेंगे थर्टी नाइन आ जाएगा। ऐसे ट्वेंटी वन रखने पर ट्वेंटी वन रखोगे, ट्वेंटी रखोगे ना तो फोर्टी वन में से चालीस जाएगा तो वन बच जाएगा। ट्वेंटी वन नहीं रख सकते क्योंकि इक्कीस माइनस बयालीस नेगेटिव हो जाएगा। और शर्त ये थी कि x और y दोनों ही क्या होने चाहिए, नेचुरल नंबर। तो यहीं पर ये स्टॉप हो जाएगा। अब आपको ये देखना है कि स्वतुल्य है क्या। तो देखो इसमें वन है तो क्या वन वन दिखाई दे रहा है? नहीं दे रहा, गलत हो गया काम। सममित है, एक और थर्टी नाइन है तो थर्टी नाइन और एक होगा क्या? तो थर्टी नाइन और एक हो ही नहीं सकता क्योंकि इस समीकरण को संतुष्ट कहाँ कर रहा है, नहीं कर रहा है, तो ये भी नहीं होगा। संक्रामक होगा क्या? तो संक्रामक में आप कॉम्बिनेशन ढूंढो, अगर कॉम्बिनेशन मिल जाए तो, जैसे कि ढूंढो देखिए, ए बी तो मैं मान लेता हूं इसको, ये तो हो गया ए बी। अब वन से शुरू होने वाला मुझे दिख ही गया वन और थर्टी नाइन, ये तो है ए बी और ये बी सी, तो क्या ए सी यानी ट्वेंटी और थर्टी नाइन आर में है क्या? नहीं है। क्यों? क्योंकि two into twenty plus thirty nine is not equals to forty one, तो संक्रामक भी नहीं है, तो नन ऑफ दीज इसका आंसर है, नन ऑफ दीज इसका आंसर। क्लियर? तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का जवाब दे सकते थे। दूसरा जो मेथड है इसमें जैसे वो चेक करते हैं ना स्वतुल्य, स्वतुल्य की जांच कैसे करते हैं, जैसे एक्स एक्स ये आपके आर में बिलोंग करेगा या नहीं नहीं करेगा, इसकी जांच कर लेते हैं। तो टू एक्स प्लस एक्स बराबर फोर्टी वन, तो एक्स बराबर आ जाएगा forty one upon three which is not belongs to natural number, स्वतुल्य नहीं है। फिर सममित के लिए टू एक्स प्लस वाई बराबर फोर्टी वन है, तो जरूरी थोड़ी है एक्स प्लस टू वाई बराबर भी फोर्टी वन हो, नहीं होगा, संक्रामक में भी नहीं होगा। क्लियर? इसको तो दूसरे मेथड को आप लोग आगे बढ़ाएं। उसके बाद का क्वेश्चन आप देखिए, इसका परिसर पूछ रहा है। परिसर की मैंने क्या परिभाषा बताई अभी, जो फलन नहीं पढ़ा उससे पहले मैंने आपको एक परिभाषा बताई है कि used element of set B, प्रांत क्या है, used element of set A. तो परिसर पूछ रहा है ना, ये कह रहा है कि नेचुरल नंबर में एक relation x relate to y इस प्रकार है कि एक्स प्लस टू वाई बराबर क्या होना चाहिए आपके, दस होना चाहिए। नेचुरल नंबर हमने लिए one two three four and so on. X बराबर या टू वाई बराबर या वाई बराबर, वाई बराबर आपके क्या आ जाएगा, टेन माइनस एक्स अपॉन में टू आ जाएगा। क्लियर? तो मैं यहाँ पर एक रिलेशन बना रहा हूँ, देखो एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू दोनों ही नेचुरल में होनी चाहिए क्योंकि एन में परिभाषित है, जिसमें परिभाषित होता है उसी में से एक्स और वाई लेने होते हैं। देखो एक्स की वैल्यू अगर मैं वन लेता हूं तो ten minus one nine by two accept नहीं करेंगे हम। अच्छा टू ले सकते हैं, देखो टू लोगे ना तो ten minus two eight upon three नहीं ले सकते हैं, फोर ले सकते हो, सिक्स लेते हो तो दस में से छः जाएगा चार, तो यह आ जाएगा एट माइनस एट वन हो जाएगा क्योंकि दस माइनस आठ बटे दो एक आ जाएगा। दस नहीं ले सकते क्योंकि दस रख तो सकते हैं लेकिन आउटपुट भी नेचुरल में होना चाहिए। तो ये आपकी रिलेशन तैयार हो गया। क्लियर? और इसका परिसर पूछ रहा ना, तो सेकंड जो पोजीशन पर जो एलिमेंट है वो इसका परिसर हो जाएगा four three two one, one two three four इसका आंसर। प्रांत क्या हो जाएगा, two four six eight, two four six eight इसका प्रांत हो जाएगा। क्लियर?
अब आपके लास्ट क्वेश्चन है आज का, ये कह रहा है कि एस और टी दो सेट हैं, एस समुच्चय में ऐसी संख्याएं हैं कि जो इस समीकरण को संतुष्ट करें और जिसमें x की वैल्यू जीरो से बड़ी हो और दो से छोटी हो, एक्स वाई दोनों क्या है, रियल नंबर। टी समुच्चय में ऐसी संख्याएं हैं कि जिनमें x माइनस वाई क्या है, पूर्णांक है। तब आपको तुल्यता की जांच करनी। सबसे पहले मैं एस के लिए जांच कर रहा हूं, स्वतुल्य की जांच कर रहा हूं, और स्वतुल्य में हम क्या करते हैं, लेट x बिलोंग्स टू मैंने ले लिया जो आपके इस समुच्चय में बिलोंग कर रहा है आर में, x बिलोंग्स टू क्या लिया, आर में, क्योंकि समुच्चय एक ही पोजीशन पर आपके रियल नंबर है। अब मैं ये चेक करना चाहता हूं कि x x जो है आर में दिख जाएगा क्या, x x जो है वो एस में होगा कि नहीं होगा। तो देखो x बराबर यानी y बराबर x माइनस वन को संतुष्ट करे तो y बराबर x माइनस वन, तो ये रिजल्ट तो आपके क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो बराबर माइनस वन, जो गलत है। इसका मतलब स्वतुल्य तो नहीं हुआ, स्वतुल्य तो नहीं हुआ। सममित, सममित में हम क्या करते हैं कि एक्स वाई बिलोंग लेके चलते हैं कि आर में है, आर का मतलब एस में, यहां पर एस संकेत दे रखा है, यानी एक्स वाई एस में बिलोंग करा है, इसका मतलब संतुष्ट करता होगा वाई बराबर एक्स माइनस वन को, वाई बराबर एक्स माइनस वन को। अगर यही समीकरण x बराबर वाई माइनस वन लिखने में हमें कोई असुविधा नहीं है तो कह देंगे कि वाई एक्स भी एस में, लेकिन जब आप चेक करते हो तो x बराबर क्या आता है, y प्लस वन आता है। इस रूप में कहाँ आया, नहीं आया। अरे भाई यूं समझो आपको, एंड वाई एक्स अगर आप एस में लेते हो तो ये आता है आपके x बराबर y माइनस वन। क्या ये दोनों समीकरण समान है? अगर समान होती ना तब तो हम कह सकते हैं कि ये रिलेशन जो है एस में मिल जाएगा, जो इक्वेशन फर्स्ट बराबर नहीं है इक्वेशन सेकंड के, इक्वेशन फर्स्ट बराबर नहीं है सेकंड के, तो ये सममित भी नहीं है। उसके बाद संक्रामक, संक्रामक में हम क्या करते हैं, दो कंडीशन हमारी तरफ से लेके चलते हैं, यानी हम लेट करके चलते हैं कि एक्स वाई तो है एस में, इस, इसका मतलब मान रहे हैं कि वाई बराबर एक्स माइनस वन सत्य है। फिर हम लेकर चलते हैं y z belongs to S, यानी हम ये भी मान के चल रहे हैं कि जेड बराबर आपके वाई माइनस वन। अब मैं एक्स और जेड में भी ऐसा ही रिलेशन लाना चाहता हूं, जैसे एक्स वाई एस में है ना तो वाई बराबर एक्स माइनस वन है, तो अगर एक्स जेड में एस में होगा तो जेड बराबर एक्स माइनस वन आ जाए। क्लियर? तो देखो देखिए मैं एक काम करता हूँ ना, दोनों में से वाई को हटा देता हूँ, तो इक्वेशन फर्स्ट से वाई की वैल्यू इसमें रख देते हैं, जेड बराबर x minus one minus one, तो जेड बराबर तो एक्स माइनस टू आ गया। इसका मतलब x z does not belongs to S, तो ये भी नहीं है, स्वतुल्य भी नहीं है, सममित भी नहीं है, संक्रामक भी नहीं है, तुल्यता संबंध नहीं है। उसके बाद अगर मैं जांच करूं टी की, इसमें स्वतुल्य है या नहीं है, इसमें स्वतुल्य की जांच करते हैं। देखो कैसे, x बिलोंग्स टू लिया मैंने r, तो फिर x x को चेक करते हैं कि वो t में होगा या नहीं होगा। T में होने की शर्त है कि x माइनस वाई पूर्णांक आना चाहिए। तो देखो x माइनस एक्स करोगे वो कितना आएगा आपके, जीरो आएगा, जो पूर्णांक है, क्योंकि इसकी डेफिनेशन है कि दोनों का अंतर कोई भी पेयर उसमें होगा यदि उसका दोनों का अंतर क्या है आपके पूर्णांक है, पूर्णांक है, इसका मतलब स्वतुल्य हो गया। उसके बाद मैं बात करता हूं सममित की। Let X Y belongs to T, अगर एक्स वाई टी में मान रहे हो इसका मतलब एक्स माइनस वाई क्या है, पूर्णांक है। एक्स माइनस वाई क्या है आपके, पूर्णांक है। अच्छा एक बात बताओ, एक्स माइनस वाई पूर्णांक है तो क्या वाई माइनस एक्स पूर्णांक नहीं होगा? बिल्कुल ये भी पूर्णांक होगा, पूर्णांक होगा। और अगर y माइनस एक्स पूर्णांक होगा तो फिर y कॉमा एक्स भी आपके किस में बिलोंग कर जाएगा, टी में बिलोंग कर जाएगा। सममित भी हो गया। संक्रामक की बात कर लेते हैं। इसमें क्या करते हैं कि एक्स वाई बिलोंग टू और Y Z belongs to J T लेकर चलते हैं। अच्छा एक बात तो एक्स वाई टी में मान रहे हैं, इसका मतलब एक्स माइनस वाई बराबर क्या है आपके, पूर्णांक है। और वाई जेड भी अगर हम टी में मान रहे हैं इसका मतलब वाई माइनस जेड भी आपके क्या है, पूर्णांक। अब मैं नया रिलेशन लाना चाहता हूं एक्स जेड का। अगर एक्स माइनस जेड भी पूर्णांक हो जाए तो फिर बात बन जाएगी ना। और ऐसा करने के लिए इन दोनों में से आप वाई को हटा दो ना। मैं क्या करता हूँ, इस इक्वेशन फर्स्ट को और इक्वेशन सेकंड को जोड़ देता हूँ। फर्स्ट को और सेकंड को अगर मैं जोड़ता हूँ तो एक्स माइनस जेड भी आपके क्या आएगा, दो इंटू पूर्णांक, तो दो इंटू पूर्णांक भी तो पूर्णांक ही होगा। तो एक्स माइनस जेड अगर पूर्णांक है तो हम कह सकते हैं ना एक्स जेड किसमें बिलोंग कर गया आपके, टी में बिलोंग कर गया और संक्रामक भी हो गया। एस वाले में तो एक ही गुण नहीं था, टी में तीनों ही गुण है। क्लियर? तो स्टूडेंट ये थी हमारे आज की क्लास जिसमें मैंने आप लोगों को क्वेश्चन करवाए हैं, एस आर सैनी के एग्जाम्पल्स में से क्वेश्चन लिए। अब उसकी एक्सरसाइज के क्वेश्चन हम लेने वाले हैं जो नेक्स्ट लेक्चर में। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समुच्चय के जो क्वेश्चन आज मैंने करवाए हैं इसमें आप अपना और प्रयास करोगे, क्योंकि खुद एफर्ट आप, क्योंकि सिलेक्शन तो आपका करवाना है एटलीस्ट, तो ज़्यादा मेहनत तो आप लोगों को करनी है, बहुत ज़्यादा मेहनत आप लोगों को करने की आवश्यकता है और समय से पहले ही आप लोगों को मेहनत करने की आवश्यकता है। क्लियर? मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इसके रिमेनिंग क्वेश्चन के साथ। Thank you.